Hello Students, Welcome to RTI Education World Dear Students, इस वीडियो के अंदर जो आकी कक्षा 10 की हिंदी विशे की जो कार्य पत्रक आया है, कार्य पत्रक अठारा जिसकी डेट है 14 अगस 2020 उसके बारे में हम बात करेंगे और उसके प्रशनों के उत्तर भी देखेंगे आज की जो वरक सीट है, बड़े ही आपके एक राइटिंग स्किल जो आती है आपकी जो लेखन शेली होती है, उसके उपर है और वो किसके उपर है संदेश, संदेश specific है ये, जो संदेश का मतलब क्या होता है, जब हम किसी को कोई खबर देते हैं या कोई समचार मिलता है किसी को, तो उसको हम संदेश बोलते हैं, जब कोई व्यक्ति हम किसी भी कारण से, अगर हम उसे सीधी बात नहीं कर पा रहे हूं, वो हमारे पास नहों, तो हम उसको क्या करते हैं, क्या देते हैं, हम उसको संदेश बेजते हैं, या हम उसको खबर बेजते हैं, ठीक हैं, और संदेश किसी समू या केमस को भी दिया जा सकता है, किसी एक special एक आदमी को भी दे सकते हैं, बहुत सारे लोगों को भी संदेश ब पुरा भी हो सकता है तो सुखत दुकत दोनों तरह के होते हैं जब आप संदेश लिखेंगे तो यह सारी जो बाते लिखी हुई है यह सब आपको धिहान रखनी है जल्दी से देख लेते हैं क्या-क्या है वैसे आप इसको पढ़ लेना एक तो बोक्स में होता है हमेशा जो आ से देखने को कि आप में कितनी इसरजनात्मक सकती है वह से देखने का कि आप में आप कितना सोच सकते हैं यह सीधे सबदों में लिखा जाता है लेकिन बड़ा प्रभाव शाली होना चाहिए यह ठीक है इसमें इधर उधर की बाते तो लिखी नहीं सकते क्योंकि यह 30 देखिए इन्हों ने आपको उधारन भी दिया है, उधारन में जनम दिवस की सुबकामनाओं, सुबकामना संदेश, मतलब आपके जो बड़े होता है, उसकी सुबकामनाओं के लिए संदेश दे रखा है, और उसमें डेट लिखी है, टाइम लिखा है, उसके बाद संदेश नीचे नाम लिखा है तो अब ये जो कोशन के आंसर है इसको देखना है क्योंकि ये दो कोशन दिये हैं उन्होंने जो आपको जिनके आंसर करने है पहला है स्वतंतरता दीवस पर देशवासियों के लिए सुबकामना संदेश और दूसरा है संक्रामक बिमारियों के प्रती ल आप अपने संदेश को ऐसे लिख सकते हैं यह आपका कहका अंसर देखिए सबसे पहले बोक्स बनाईए बोक्स के अंदर संदेश लिखिए फिर लिखिए स्वतंतरता दिवस पर सुद्कामना संदेश उसकी बाद देखिए जैसे क्योंकि हम इसमें सेरोशायरी भी लिख सकते हैं तो हम मैंने भी उसी तरीके से लिखने की कोशिस किये अपनी आजादी को हम हर गिज मिटा सकते नहीं सर कटा सकते हैं लेकिन सर जुका सकते नहीं फिर डेट लिखिए उसके बाद समय और उसके बाद दिखा हैं सभी देश वासियों को 74 वे स्वतंतरता दिवस की हार्द हम सब देशवासी हमेशा अपने तिरंगे की सुरक्षा में तत पर रहें और नीचे हमें अपना नाम लिख देना है जैसे कि मैंने एक्जांपल के लिए साहिल गुपता लिखा है अब दूसरे जो हमारा दूसरा बैपाट था उसका हमें आंसर कैसे करना है उसको देख लेत संक्रामक बिमारियों के प्रती जागरुकता संदेश और उसके बाद लिखा उसी तरीके से स्वास्थे को सब्दे पहले स्थान तभी होगा बिमारियों का निदान दिनांक लिखें समय लिखें मेरे प्यारे देशवासियों आज के दोर में संक्रामक बिमारियों ने महमार का रूप ले लिया है भारत में ही नहीं पूरे विश्व में एक गहन समस्या है इसलिए सबी के लिए आवश्यक है सरकार और चिकित्सा अधिकारियों के निर्देश्यों का पालन करें कम से कम 2 फीट की दूरी बनाए रखें एक दूसरे की चीजों का प्रयोक से बचें और न सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और लाइक कर दीजे वीडियो को कमेंट करिए और कम से कम अपने 20 दोस्तों को वीडियो को जरूर सेयर करना अगर आपको थोड़ा भी लगता है कि आपकी कुछ हेल्प हुई है मेरी वीडियो से थैंक यू लगता है